जिस छात्रा के गायब होने की जानकारी सामने आई है, इस छात्रा ने इस मामले में एक दिन पहले ही Facebook पर लाइव कर अपनी जान का खतरा बताया था और उसके अगले ही दिन से वो छात्रा लापता हो गई है और उसके लापता होने की कोई खबर हाथ नहीं लग रही है। छात्रा के पिता का ये कहना है कि तीन दिन से उनकी बेटी का कुछ पता नहीं चल पा रहा है। थाने में शिकायत के बाद पुलिस भी चुप बैठी हुई है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री राज्य मंत्री स्वामी चिन्मयानंद का शाहजहांपुर में कॉलेज है, उसको लेकर पहले भी कई बार विवाद सामने आ चुके हैं। छात्रा ने तीन दिन पहले अपने Facebook पर लाइव वीडियो बनाया था और छात्रा इस वीडियो में कहती हुई नजर आ रही थी कि मैं एसएस लॉ कॉलेज में पढ़ती हूँ, एक बहुत बड़ा नेता बहुत लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है और मुझे भी वो जान से मारने की धमकी देता है। योगी और मोदी जी से रिक्वेस्ट है कि वो प्लीज़ मेरी मदद करें। उसने मेरे परिवार तक को मारने की धमकी दी है। मैं इस टाइम कैसे रह रही हूँ मुझे ही पता है। मोदी जी प्लीज़ मेरी हेल्प करिए। वो सन्यासी पुलिस और डीएम सबको अपनी जेब में रखता है, धमकी देता है कि कोई मेरा कुछ नहीं कर सकता। मेरे पास उसके खिलाफ सारे सबूत हैं। आपसे अनुरोध है कि मुझे इंसाफ दिलाइए। ये उसी छात्रा के शब्द हैं जो उसने अपनी Facebook के लाइव वीडियो में उपयोग किए थे और वो बता रही थी कि किस तरह से चिन्मयानंद अन्य लड़कियों को भी पहले परेशान कर चुका है और अब उसे परेशान कर रहा है और उसे और उसके परिवार को जान से मारने की धमकी भी दे रहा है। और छात्रा अपनी वीडियो में मोदी जी से रिक्वेस्ट करती हुई नजर आ रही है कि उसकी मदद की जाए। और इस लाइव वीडियो के बाद से ही छात्रा लापता है और लगातार परिवारजन उसकी तलाश कर रहे हैं, लेकिन छात्रा का कोई पता नहीं चल पा रहा है। वहीं पुलिस भी इस मामले में चुप बैठी हुई है। तो अब देखना ये है कि छात्रा का पता कैसे लगाया जाता है और उसे इंसाफ मिलता है या नहीं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.